वेलकुम तो माई न्यू ब्लोग। आज हम दिनापूर आया हैं अब कब दे रूम लेने के लिए आज दुखने के लिए शोग। अब करते हैं और रूम मिल जाएगा तो हम आपको वह दिखाते हैं तो यह हमारा रूम हम रूम में रूम को बहुत ही मैसी बना दिया है और मन के एक्जाम था वह भी हो चुका है तो अब हम रात में यहीं रूके थे अब हम नेक्स दे रेडी हो रहे हैं जाने के लिए थोड़ी सी शॉपिंग करेंगे और फिर जाएंगे यह लिखा है वाँ घर अब हम यहां से जाने के लिए रेडी हो चुके हैं और बच्चे भी सब रेडी हैं तो अभी मैं दिखाती हूं आपको उपना रूम टूर जहां पर हम रूके थे तो यह रहा हमारा रूम और यह देखो हमने अभी कितना मैसी बना दिया है और यह पाने की बॉटर्स रख़्ी होई हैं इतना सारा पानी पिया हमने और मनन सारा अचिदर अभी पढ़ाई कर रहे हैं और यह केके और इधर है टीवी लगा हुआ जो की चलाई ही नहीं पता नहीं से क्या दिक्कत हो गए चलाई नहीं और वैसे हमें इसकी जूरती नहीं पड़े क्योंकि मरन तो दिन वर बाहर था तो हम भी बाहरी थे दिन वर बाहर था हां कल था नहीं और इधर है ड्रेसिंग टेबल जिसमें के हम दिख रहे हैं तो जिसमें के मरन नहीं दिख रह यह है तो अब हम निकलते हैं रूम से बाहर ब्रेकफास्ट करते हैं और थोड़ा सा मार्केट में घूमते हैं और उसके बाद फिर चेक आउट होगा रूम से और फिर हम जाएंगे घर चलो तो अभी हम पहुंच चुके हैं दीमापूर रेल्वे सेशन पर और हम जा रहे हैं बापिस घर अब तो हम बहुत ठक चुके हैं शॉपिंग भी हो गई जो काम था वो भी हो गया तो अभी हम दीमापूर से पहुंच चुके हैं घर और रेस्ट भी कर ले हम बहुत ज़्यादा ठक गए थे तो मैं तो आके जोट से कपड़े सब्ले चेंज करके हाथ मुड़ों के रेस्टी कर रहे थी और अभी बनन को हो रही है बहुत जादा खांसी मनने दीमापूर में अब जादा पता नहीं क्या खा लिया है यह देखो किसे खांसे है तो मैं बनाती है इसके लिए बूट के अध्रक वली चाहे और दिनर भी त्यार करती हूं तो आज जल्दी से दिनर बना के खाते और सो जाएंगे और अब इस ब्लॉग को में यहीं पर एंड करती हूं मिलत को सब्सक्राइब करें और पिरने व्लख में तक तक चलिए बाई